कि असलाम अलेकूं वहांत अलाहिव वरकातों ओप एविवन इस फाइन है मैं भी ठीक हूं शुकुर अल्लाह का अच्छा जो हमारा लास्ट सब्यूनिट है इकाल जी में एक्षुरी प्लूशन एन्वरमेंटल प्लूशन देखो अगर आप देखो कि एन्वरमेंट तीन और सिन्वरमा लानि बाइस्ट हमार हम थेएड क्यमक्यल सेक्शन एन्ट एन्वरमेंट एन्वरमेंट छु बढेऊं मुर्ट त्यांथ सट्ग करू आप देखो कि दिएक स्ट्रॉक्चर आप देखो कि दिसकिशन प्लूच्चर हमेंत एंधो ग्राद संद्ट dessus अकिमक्य change in it is physical chemical or biological components we can call it as environmental pollution environmental pollution go simply any undesirable change that occurs in the physical chemical or biological characteristics of an environment that is simply called as environmental pollution environmental pollution मतलब गो यह एकिस environment ismas undesirable change that physical section ismas chemical section ismas ya biological section ismas that is called as environmental pollution any undesirable undesirable change in the physical chemical or biological characteristics of an organism characteristics of an environment that is called as environmental pollution कहा है थी फिसिकल चेंज, कहा है थी चेमिकल चेंज, कहा है थी भायालजिकल चेंज यास एक इस एंवरिमेंटसमस गैसे तक चेंज ना वनन एंवरिमेंटल पिलुशन मैं चेंट थावन याद अगर आप गई आता है एगर यह हाँ यह पिलुशन अगर आई यह अन्डिसरीबल चेंज ँच अन्डिसरीबल चेंज इस ना वनन environmental pollution या तच्छेश नावन pollution तच्छेश नावन pollution गो pollution गो simply any undesirable change that occurs in the physical, chemical or biological components of an environment that is called as environmental pollution the basic portions of an environment are air, water, land and soil. Now, अब दोस्तरा है यहाँ पर जो यह करते हैं तिम agents यह actually physical, chemical to biological properties of an environment change करें. तिम अच्छेश यूशली नावन polluted, तिम अच्छेश नावन polluted, गो तिम substances यह इंट्रूदूस गेसें environmentalism पतकरें वार्या जाद effect physical, chemical to biological properties, environmentalism तामे अन्दाज किये तिम हसा आईसें हारम फल फार every organism that is called as polluted, any substance that is introduced, just introduced gases in the environment, such in such a way so that the physical, chemical, और बायाल्जिकल प्रॉपर्टीज और एन एन्वारमेट और डिस्टॉर्बर इस काल्ड पिल्यूटेट इसको पिल्यूटेट कहा जाता है यह आपको दिमाज में रखना है कहां त्यूस सबस्टान इस त्रावहन एन्वारमेट अगर इस चेंज यह आथ एन्वारमेट अब्रॉपर्टीज यह सबस्टेंश आइसन पर एक इस आर्गिनिस्म ख़त्र बिनिफिशल कियां बिल्किते आर हारंफल नाव इस इस त्रावरमेट अब्रॉपर्यूशन के तीन आस्पेक्टर्स जो है इस एर पुलूशन वार्टरॉशन और जाल पुलूशन नाइस पॉलूशन को भी इंव्लूड किया गया है ने यहां प्लूशन में ही रिसेंट इसली है तो हम बात करेंगे यहां पे इयर प्लूशन तरह वुष्ट ओर आर पोलुशन के अगू और शिंपली ऐस नावनन् आधिए अगर जैए अपीर आपलुशन अगर उजस नावनन् चूंपली आप्टेगा नावनन् आप्टेशन। तप्णसेंट्रेशन मास् बश्यकाल यकैस आरगयनेसमा स्खशते धिया जामनेचे ना यह नावहनने नावहनने सzentन स Churchouch k Phques जामनेचेंचेंचेंचेंच इस ने रसकोर से शनावनन नावनने कर आंये звуч आप यह सकते हो में आत्मासफिरे यह हमारे पास एटमासफिरेंड किसी सबस्टेनिज की कंसेंट्रेशन एंपिंट máximo Crash आपको दिमाज में रखना है यहां आपको दिमाज में रखना है एर पोलुशन का मतलब है कोई भी unwanted change atmosphere में होना जिसकी वज़े से वहाँ पर organisms easily survive नहीं कर सकेंगे या air pollution का मतलब ये भी है कि एक atmosphere में substances की concentration उतनी जाना ज्यादा होना, किसी substances की concentration इतनी ज्यादा होना, कि उसकी वज़े से, उस concentration की वज़े से animals, man, या plants, या vegetation जो है, उस पर effective पड़ जाएगा that is called as air pollution now, air pollution के लिए हम यहाँ पर जो agents जो cause करते हैं air pollution, वो anthropogenic भी है, as well as man-made, या जो थाओ the pollutants that cause air pollution are both anthropogenic, यह pollutants cause air pollution pollutants that causes air pollution air pollution are both anthropogenic, मतलब man-made anthropogenic as well as natural यह आपको दिमाद में रखना है गो तिम pollutants यह cause करें air pollution, तिमचे दश हो आई तिमचे man-made थे तिमचे natural इन ने जाते, अगर ध्यान चुता होन यह polluted साई डिवाइड करनो दून सेक्शन मतलब air pollutants are our two types आगई primary pollutants ब्यागई secondary pollutants air pollutants are our two types यह polluted सिमचे इमचे जटाइब air pollutants air pollutants एक है primary polluted primary polluted पहले हम यह बताएंगे primary polluted क्या होता है तिम pollutants यह directly emitted into the atmosphere तिमचे इस नावण primary pollutants those pollutants which are directly emitted into the atmosphere from natural or anthropogenic sources तिमन अन्छे इस नावणा air pollutants हम च्छु प्रेडूस कासन like इस ब् önआच्छ लाइश च्छ इस च्छ च्छ अच्छ प्रेडूस कासन volcanic activity शे यह Carbon Oxid Gas च्छ ब्रेडूस कासन ुए पर्म्रीन पंद्धी अ र्डम rises 25 ञंटल बेश्प्रांगें ह्पोष और धेगीशिए हां जाल्वे इंटले वह अन собствен जरतीश इंर्ड्धी बेसी खीड गें हिस अग। in the atmosphere हिए एक नर्बिटोनटेस प्रैमरी प्लुटेंट निन को प्रैमरी प्लुटेंट सुनर आप देखोंगे इनका बेसिक रूण जो होता है इसार चाहासन यूहन चाहासन नेच्रल एक्टिए थिए एक दा सकाने परम सब्सक्नेश सबस्क्राइब करें हैं लिवन br Crispy प्रम दाव केतम्हकाूंग को फिलेक्टन सब्सक्रखते मसा इपटाइब लेगा। इस वल्कानिक एरॉप्शन ऐसा ट्रोपोजीनिक नेमा एंफ्रोफोजीनिक सोर्स लाइक अगर आप देखोंगे हम मोटर वीःक्लों को रान करते हैं भुट्र भोल्ूटत व तो अच फिकreon टियम पलूटत इमपरिन शेच हराओस आप अन्गार्वन करणा और जीम ब्रेक्ली मेंट बैच्वर्प्र बैच्य करणा। यह ash चो डिरेक्टी इमिट कासन अटमास्पियर असमस यह था इपच्छाक man-made activity motor vehicles मतलब we are completely dependent on transportation तो transportation में incomplete combustion होती है जब incomplete combustion होती है तो incomplete combustion में carbon dioxide के बदले carbon monoxide produce होता है यह carbon monoxide directly emit होता है अटमास्पियर में तो हम इसको कहते है उस time primary polluted अब उसके बाद है secondary pollutants क्या होते है secondary pollutants क्या है secondary pollutants के यह pollutants यह इमिट गैसन अटमास्पियर असमस किया बल्कि यह बाद गैसन प्रड्यूस यह primary pollutants पानवाई react करें या चुतावल secondary pollutants वो substances होते हैं जो emit atmosphere में directly नहीं होते है बल्कि यह बंद जाते है जब primary pollutants आपस में react करते है secondary pollutants यूंग इत्तियों दोस पुलूू। आपस्पियर विच आर नाद Candle रीपलू। यह मंगरेंशिव प्रड्यूूसुच गा सनती बट आर प्रड्यूू। विच इथरे है जब primary pollutants आपस में react करते है तो तब ही प्रेवरी प्रड्यूूू। इसमें मैंने आपको बताया यह hybrid सब्सक्राइब प्रेंक्त करते हैं जिए को प्रैंबरे प्रीang को सब्सक्राइब सरक यह विगायर्ट है यह सब्रmotherusion व्यान करते हैं आगर इस उस्न परदीयू सब्सक्राइबra भीकर्थ चुक्षणी अगर यह कारें घ्रास बानन नागर इसन एक्ट्रोस किया गलर। combine gushing in presence of sunlight for example ऐसा करी बेस्ट एग्जांपल दिमों एदेख ओजून ओजून अस्च चिस फार मस अग वो ट्रापो सुफियर यह तो होता है ट्रापो सुफियर में ओजून दूसरा होता है सिट्रैटो सुपियर में यह तो याद सिट्रैटो सुफियर ओजून ची दोन फार्मर है कि यह Ozone जो है यह तो है secondary pollutant अगर यह secondary polluted है तो यह produce हो जाएगा काथ produce हो जाएगा जब primary pollutants आपस में react करेंगे तो हम ले लेंगे oxides of nitrogen NOx this is oxides of nitrogen you've got some combined with hydrocarbons they combine with hydrocarbons when they combine with hydrocarbons in presence of light what is the product that is ozone यह आपनोंको दिमाग में रखना है आपनोंको दिमाग में रखना है में चल याद थान जीच्छो primary pollutant यह primary pollutant यह दश्वाइपर है प्राइम प्रे मिलूटेंट सबकर पानवय react और इक इन हम हाँ बनो नो नो पॉलूटेंट that is called secondary सब्सक्राइब प्रैंबरी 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 प् दोली कोती है वो आपको बताने होती है देखिए पहले हम बताएंगे CARBON-MANOXIDE कारबन मनुक्सड है कि कारबन मनुक्सड आइसे तो और फानस्ति पता इकारबन मनोक्सड छूग्या मतने साथ कर्टान भी यह कह गया है गो युषी simply produce गासन incomplete combustion आप carbonaceous fuel या incomplete combustion ची येड़ करन carbon monoxide instead of carbon dioxide गो carbon monoxide युषी produce गासन, it is produced by incomplete combustion incomplete combustion आप carbonaceous fuel या फिवल अबनी तई carbonaceous fuel या सची produce गासन, ये incomplete combustion कैसी कमान है, carbonaceous fuel ये carbon monoxide क्या सब्सक्राइश गोजमती, ये tasteless होता है, ये orderless होता है और ये colorless होता है ये आपको दिमाग में रखना है colorless gas ये तेस्टलेस gas ये orderless gas and it is colorless gas, we are talking about carbon monoxide carbon monoxide ये दावन, ये दावन ये लिए incomplete combustion गाथे incomplete combustion carbonaceous fuel ये तेस्टलेस gas and orderless gas ये दावन, ये दी आपको इसके लिए major source अगर आप देखोगे, we killer emission, मतलब, transportation is the major source of carbon monoxide, major source जो इसका है, सबसे ज्यादा कहां से produce होता है, ये we killer emission, we killer emission, मतलब गयाड़े हिम फ्योवलोस ची इस्तियामाल करन, किमचि सारी खुद ज्यादे concentration आप carbon monoxide production, carbon monoxide produce करन, यह तो यह थे किया बएकि साइस चुमाना सिंपली कारबन अनुट्ट चुम मेजर यहां अबंडट गैस युस प्रोडूश चुमान अटमास्पेर अच्छ तो पॉपलेशन गई इंक्रीज यह आपको दिमाग में रखना है अब उसके बाद अगर आप देखोगे यह जो कार कर्भन मनोक्सार्ड ज्यादए इफिनिटी मतलब आपके पास ही को मुखिण है अब आपने प्रवायड किया यहां से कर्भन मुनक साल इसे ऑकशिजन अगर आप धेखोंगे कर्भन अमसाइड की ज्यादा है इसर्जेलोबित कर्भन काहिश्यज फी तक इस ज्यादे दान अगर आप देखोगे इसकी वज़से होती है इतना ही नहीं तो आपने देखा होगा यह ऑक्सिजन केरिंग कैपस्टी डिग्रीज करता है रिडूसिज अक्सिजन केरिंग कैपस्टी इतना ही नहीं बिलकिए अगर आप देखोगे ऑक्सिजन कैरिंग कैपस्टी भी इकाम करता है सफ्केशन इसकी वज़से होती है और यह एस्योसेट होता है विस र्यस्पिरेटृट डिशाड़र्स यूजवली इशी रैस्पिरेटृट्री ड और जो अइस तो रोख यह सोरु चो सिंपली इंकम्पलीट कंबस्चन आप कार्बोनेश फिवा त्याहँ वी इंशन चेए मिन अबंटरेट चंचे अधमस्पेरस मचेकार्वान नग्साइड इस याचिवाँ बिगाज आप रानस प्रॉटेशन आ पच्छ थावन याद इस टेस्ट लेस्ट इशू कलर्स एंड यू आडर्लेस गयास गार्बन मौनक साइड चैज ज्याद एफिनिटी हेमोगोलोबिन उसक्ड थान ओक्सिजन चुपि इशू कार्मनोग्साइड रियक्टां हेमोगोलोबिन नसी त बनाऊंची कार्बाक्सी हेमोगलोबिन बनन सीच च suffocation गसन, issue reduce करना oxygen carrying capacity and it is also associated with several respiratory disorders, यह है पहला that is carbon monoxide, carbon monoxide, अब उसके बाद हम देखेंगे, next most important one is that is ozone, ozone मगद यान चुए थावन या, that is we are talking about tropospheric ozone, यह polluted है, secondary polluted, secondary polluted, यह secondary polluted है, हम ozone की बात कर रहे हैं तो ozone क्या है खुद, यह secondary polluted है, और यह आप लोगों को दिमाग में रखना है, हमारे पास citratosphere में भी ozone है, हमारे पास traposphere में भी ozone है, traposphere का ozone जो है वो secondary polluted है, और इसका source जो है natural भी है, अगर आप देखो कि इसके लिए हम देखते है usually यह जो ozone है, यह produce कहां से होता है, यह oxide साथ nitrogen जो है, उनकी वज़े से oxidation होती है, hydrocarbons की sunlight पे, तो यह produce होता है, अगर तो यह विशिव यह ozone चुर, it is produced by, यह oxide साथ nitrogen चुर, यह चिकरन oxidation, they bring about the process of oxidation on hydrocarbons, यह hydrocarbons की oxidation करते है, hydrocarbons, and यहाँ पे इस्टिमाल होती है sunlight तो produce क्या होता है, ozone यह चुर थाओन, ozone चुर प्रिडूस गसे यह साथ oxide साथ nitrogen ची oxidation करन hydrocarbons, मगर sunlight की presence हमाज, यह चुर प्रिडूस गसे simply ozone, वो oxide साथ sunlight, अगर तो यह विशिव यह oxide साथ nitrogen तो hydrocarbons ची दश्वे primary pollutants, नाव तैम पाच्चु यह आद थाओन, इमन दश्वेन मिशे नाव ज़न, इमन चेस नाव ज़न इसे इंप्ली, अगर तो यह विशिव यह oxidants चीमाज प्रिडूस गे इमन चेस naवज लन प्रिडूस गे इमन Подच करन ज़न प्रिडूस गे Vaid Tut 1980 आवज जो खेख आभाएद प्रियन है यहां पर देखा आन्यक्स और न्यद्रेश्टा कर लेकिन आप देखोंगे यह औक्साइड-स आफ नाइट्रोजियन एड्रTo यह करते हैं इंड्यों यह दे अंदियुस्ट इसक्टाफ बेक्षान शिया रेक्षन जा ऐख वार्या रिक्षन्स काला ती मन र्याक्षन चीछ कामली वन फोतो खिमिकल ऑक्षिद्र गार्थ ङंगस्ट नाफ गासन तो अवार्श एक्षिद्रॉय मन पीया जा शिक्ट गासन डार कमली उप्यास फो they bring about the process of oxidation of hydrocarbons and the product is ozone. This is the tropospheric ozone which acts as a secondary. ये secondary pollutant act होता है. ये ये एक गसन as secondary pollutant. ये थावन याद ये ये एक गसन as secondary pollutant. Now, अगर थावन ये ये tropospheric ozone ये ये major कानस्च्वाट हा फोटोकेमिकल सुमादा है. major कानस्च्वाट ये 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 याद जाता है. major कानस्च्वाट अफोटोकेमिकल सुमाद. This is the major कानस्च्वाट अफोटोकेमिकल सुमाद. ये कुछ पुलूटेंट्स मैंने आज बता दिये बाकि जो है वो इंशाल्ला हम कल बता देंगे.